हमारी दुनिया में अजीबोगरीब चीज़ों की कोई कमी नहीं है। इसमें से कुछ चीज़ों की वैज्ञानिक पुष्टि हो चुकी है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी भी है जिनको आज तक कोई वैज्ञानिक व्याख्या नहीं मिल सकी है। आज हम आपको एक ऐसी चीज़ के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके बारे में जानकर आप हैरत में पड़ जाएंगे। दही हम सबको पसंद है। सेहत के लिए भी दही काफ़ी लाभदायक है। गर्मी के मौसम में तो दही हर घर की ज़रूरत बन जाती है। सेहत के साथ साथ त्वचा के लिए भी दही बहुत उपयोगी है। लगभग हम सभी के घर में दही जमाया जाता है। हालांकि तमाम कोशिशों के बावजूद दुकान जैसा दही घर में नहीं जम पाता है। कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्हें दही जमाने की प्रक्रिया के बारे में अच्छे से पता नहीं होता है। ऐसी स्थिति में हम यही सोचते हैं कि काश ऐसी प्रक्रिया या चीज़ होती जिससे कि ये काम और भी आसान बन जाता। आपको बता दें कि Rajasthan के Jaisalmer में एक ऐसा पत्थर पाया जाता है जिसे दूध में डालने से ही दही जम जाता है। Jaisalmer से करीब चालीस किलोमीटर की दूरी पर स्थित हाबुर गांव में ये पत्थर पाया जाता है। इस पत्थर को स्वर्णगिरी के नाम से भी जाना जाता है। स्वर्णगिरी पत्थर का उपयोग खूबसूरत बर्तनों को बनाने में किया जाता है। इसकी उपयोगिता के चलते देश विदेश से लोग इसे खरीद कर ले जाते हैं। जामन न होने की स्थिति में इस पत्थर को दूध में डालकर आसानी से दही जमाया जा सकता है। दूध में इस पत्थर को डालने के चौदह आवर्स के बाद दूध दही में बदल जाता है। कुछ लोग इसे चमत्कार मानते हैं, लेकिन विज्ञान इसकी अलग परिभाषा देते हुए कहता है कि इसमें biochemical, amino acid, phenylalanine और रिस्टोफेन टायरोसिन मौजूद है, जो दूध को दही में तब्दील करने की क्षमता रखता है। ऐसा कहा जाता है कि हजारों साल पहले यह जगह समुद्र से घिरी हुई थी। धीरे धीरे समुद्र के सूख जाने की वजह से यहाँ उपस्थित समुद्री जीव जीवाश्म में बदल गए। इसके बाद यहाँ पहाड़ों का निर्माण होने लगा। इसके बाद पत्थरों से खनिजों का निर्माण भी शुरू होने लगा। लेकिन ये स्वर्णगिरी पत्थर से दूध से दही तो बन ही जाता है। चलो जल्द ही मिलते हैं नए वीडियो के साथ Global Encyclopedia में।